धम्पद चित्वग्गो गाथा कथा नंबर 43 ये सौरय इस्थिवर की है सौरय को शौरय भी बोलते हैं और सौमय भी बोलते हैं दौनों बात हैं पाली के अंदर यहां सौमय वाला सौरय है जो सौरय था उसकी अपनी एक पत्नी थी वो बड़ा इस्त्री प्रेमी था इस्त्री देखतर मचल जाता था एक उसने शादी की उसके दो बच्चे हुए वहाँ पर वो रुका नहीं उसको दूसरी इस्त्री से प्यार हुआ प्रेम हुआ उसने फिर शादी की दो बच्चे उ से हुए दूसरी इस्ति से शादी करने के बाद दो बच्चे होने के बाद उसके मन में राग खतम होने लगा तो वो महा कच्चान की सर्ण में गया महा कच्चान ने उसको पवज्जा दी महा कच्चान ने उसको धंग साधना सिखाई और धंग साधना सिखाते समय वहां भिक् ज्यादा अच्छे हैं पहली पत्नी के या दूसरी पत्नी के सौरे इस्थिवर बाद में अरत हो गए अरत होने के बाद उन्हें अपने चारों बच्चों में से कोई बच्चा या दोनों पत्नियों में से कोई पत्नी फिर राग की अधिन नहीं आती थी उनसे कोई प्रेम नह उनसे कोई उने द्वेस नहीं रहा, वो अरार्थ होगे, सारे राग और द्वेस से मुत्थ होगे, तब भगवान बुद्ध ने ये गाथा कौसर जन्पत में कही गाथा नमबर 43 इस प्रिकार है ने तंग माता पिता करिये, अईये वापी चे यादका, सम्मा पड़ी हितंग चितंग, सेयो सो नं ततो करें यानि जितनी भलाई माता पिता नहीं कर सकते, ने तंग माता पिता करिये, यानि नहीं कर सकते माता पिता जितनी अने कोई भी वापी माने कोई भी ने याद का याद का माने जो जानकारी में हो یعنि जितने भी जानकार हैं भाई, बंदु और रिजदार हैं वो भी इतनी भलाई नहीं कर सकते सम्मापडीहिटंग्चितंग सम्मा पड़ी हितंग चितंग का मतलब है कि सम्मयक रूप से सही रूप से सही दिसा में संकल्प किया हुआ मन चितंग सयोसो नैत तो करे उससे बढ़कर कोई भी तब स्रेष्ट नहीं हो सकता इसका मतलब यह है कि माता पिता भी आपने बच्चे की इतनी भलाई नहीं करते और नहीं कोई दिस्दार कोई बंदू इतनी भलाई करता है जितनी भलाई आपका मन जो अच्छे काम में लगा हुआ हो वो करता है यह इस गाथा का सार है इसका मतलब यह हुआ कि माता पिता अपनी जम्मेदारी निभाते हैं और भाई बंदू जितने भी हैं वो सब अपनी जम्मेदारी निभाते हैं सही करके रखते हैं मगर अगर आपका मन दूसित है आपका मन संकल्प से भरा हुआ है पाप से भरा हुआ है तो फिर आप अपने दुस्मन खुदी हैं आपका कोई फैदा नहीं कर सकता और अगर आपका मन सही दिसा difficult में लगा हुआ है आप सही काम करते हैं पंच शिलका पालन करते हैं किसी को हानी नहीं पहुचाते हैं सराब नहीं पीते हैं जुआ नहीं खेलते हैं ये चित्वक की गाथा नमबर 43 है, बहुत सरल भासा में बताई हुई गाथा है, बहुत अच्छी गाथा है, अपने मन को सुद्ध रखेंगे तो आपकी भलाई सबसे ज़्यादा आपका मन ही करेगा, आपके नहीं है. ये काथा केईजी के इस प्रकावी बताई हुई है, कि महा कच्छान अपना चीवर बदल रहे थे, उस समय जो सौरे है उसने उनको चीवर बदलते देखा, उसकी एक्छा उनके सरी के उपर पूरी तरह से आसक्त हो गई, आसक्त होने के बाद उनके मन में दुएस आ गया, उन जाती हैं, इसलिए कहानी जितनी भी हैं, आप सार में जाइए, जो कथा हैं, वो बदलती रहती हैं, जो गाथा हैं, वो बिलकुल ठीक हैं, उनके अर्थ बिलकुल ठीक होते हैं, गाथाओं में कहानिया नहीं होती हैं, गाथा में बिलकुल सार होता है, सूत में सार होता है, दन्यवाद। दन्यवाद।